हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल majortarget पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के संस्कृत में यहाँ पे हम लोग 50 काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में 100% पूछे जाएंगे। और दोस्तों ये भी सभी प्रश्न जो है ना आपके गत वर्ष में बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न है। दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक और परीक्षा देने वाले हैं और आप चाहते हैं कि संस्कृत में 100 में 100 आए तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में जब भी कोई लाइव क्लास हो तो आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो देखिएगा आज का फर्स्ट प्रश्न क्या कर रहा है कि महान से भी महान क्या है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा या फिर देवता या फिर ऋषि या फिर दानव। तो दोस्तों महान से भी महान जो है ना आत्मा है। यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सूक्ष्म से सूक्ष्म कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा या फिर गगन या फिर परमात्मा या फिर संसार। तो दोस्तों सूक्ष्म से भी सूक्ष्म जो है ना आत्मा ही होते हैं, यानी कि यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा प्रश्न को देखिएगा। तो क्वेश्चन से एक रहा है कि मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया माघ या फिर कालिदास या फिर भास या फिर वेदव्यास। तो दोस्तों मंगलम पाठ के जो रचनाकार है ना वेदव्यास है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों मंगलम पाठ कहाँ से संकलित है? तो दोस्तों मंगलम पाठ जो है ना उपनिषद से संकलित है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि उपनिषद के रचनाकार कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कालिदास या फिर वाल्मीकि या फिर वेदव्यास, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है तुलसीदास। तो दोस्तों उपनिषद के जो रचनाकार है ना वेदव्यास है, यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न को देखिएगा। तो क्वेश्चन से कराए कि उपनिषद किसका अंतिम भाग है। ऑप्शन ए में आपका देखो साहित्य का या फिर संस्कृत का या फिर वैदिक साहित्य का या फिर गीता का। तो दोस्तों उपनिषद जो है ना ये आपका वैदिक का मतलब भाग है, ठीक है, वैदिक साहित्य का भाग है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के संस्कृत के 50 most important VVI objective questions को देख रहे हैं जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में 100% 100% पूछे जाने की काफ़ी काफ़ी संभावना है। और दोस्तों ये 50% में से अगर आपको जो भी जो भी प्रश्न अगर याद ना हो ना तो प्लीज़ दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और उसे आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किए है ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा।
अब देखिए हमें छह नंबर प्रश्न क्या करा है कि मंगलम पाठ में किस प्रकार के मंत्र है। ऑप्शन ए में आपका दिया पद्यात्मक या फिर गद्यात्मक या फिर संकलनात्मक या फिर नाट्यात्मक। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं मंगलम पाठ में जो मंत्र है ना पद्यात्मक है, यानी कि यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सातवां प्रश्न को देखिएगा, जो क्वेश्चन से एक रहा है कि उपनिषद किसका सिद्ध सिद्धांत प्रकट करता है। ऑप्शन ए में आपका दिया पुराण का या फिर दर्शन का या फिर ईश्वर का या फिर आत्मा का। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं उपनिषद जो है ना उपनिषद दर्शन का सिद्धांत प्रकट करता है, यानी कि यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि किसे वश में नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा को या फिर परमात्मा को या फिर विद्या को या फिर सिंह को। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं आत्मा को जो है ना वश में नहीं किया जा सकता है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न क्या कर रहा है कि विद्वान शोक रहित होकर किसको देखता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा को या फिर विद्या को या फिर परमात्मा को या फिर मानव को। तो दोस्तों विद्वान शोक रहित होकर के जो है ना परमात्मा को देखता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो क्वेश्चन से है कि भारत महिमा पाठ का द्वितीय श्लोक किस पुराण से संकलित है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ विष्णु पुराण से या फिर भागवत पुराण से या फिर ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ पद्म पुराण से या फिर वायु पुराण से। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं भारत महिमा पाठ का जो द्वितीय श्लोक है ना ये भगवत पुराण से संकलित है, यानी कि यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किए ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि भारत भूमि पर जन्म लेने वालों का किससे तुलना की गई है। ऑप्शन ए में आपका जो दानों से या फिर देवता से या फिर पशु से या फिर नेता से। तो दोस्तों भारत भूमि पर जन्म लेने वाले को जो है ना देवता से तुलना की गई है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन से रहा है कि भारत भूमि का गान कौन करते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दानोगण या फिर मूर्ख लोग या फिर नेता लोग, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ देवतागण। तो दोस्तों भारत भूमि का जो गान करते हैं ना देवतागण करते हैं, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि भारत महिमा पाठ के रचनाकार कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कालिदास या फिर महर्षि वेदव्यास या फिर विदुर, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ वाल्मीकि। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं भारत महिमा पाठ के जो रचनाकार है ना महर्षि वेदव्यास है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है, तो देखिएगा चौदह नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि भारत भूमि किससे शोभित है। ऑप्शन ए में आपका तो क्षेत्र से या फिर कमल से या फिर सागर पर्वत और निर्झर से या फिर शत्रु से। तो दोस्तों भारत भूमि जो है ना सागर और पर्वत और निर्झर से सेवित है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि भारत की महिमा कहाँ गाई जाती है। ऑप्शन ए में आपका दिया मंदिर में, या फिर सर्वत्र में, या फिर एकत्र में, या फिर प्राचीन में। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं भारत की महिमा जो है ना सर्वत्र में गाई जाती है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आप चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिएगा क्वेश्चन से रहा है कि विनय को कौन मारता है। ऑप्शन ए में आपका जो सुकीर्ति, या फिर अपकीर्ति, या फिर अकीर्ति, या फिर अनाकीर्ति। तो दोस्तों विनय को जो है ना अकीर्ति मारता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि कैसे पुरुष सभी जगह सुलभ होते हैं। ऑप्शन ए में आपका जो सत्यवादी, या फिर कटुवादी, या फिर प्रियवादी, या फिर यथार्थवादी। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं प्रियवादी पुरुष जो है ना सभी जगह सुलभ होते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि बिन बुलाए कौन आता है। ऑप्शन ए में आपका सज्जन, या फिर दुर्जन, या फिर मूर्ख, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बिन बुलाए जो है ना मूर्ख लोग आते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सभी जीवों के सत्य को जानने वाला कौन है। ऑप्शन ए में आपका पंडित, या फिर राजा, या फिर मंत्री, या फिर छात्र। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं सभी जीवों के सत्य को जानने वाला जो है ना पंडित होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा क्वेश्चन से एक रहा है कि बिना पूछे बिना पूछे बोलने वाला कौन होता है। ऑप्शन ए में आपका मूर्ख, या फिर विद्वान, या फिर राजा, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है मंत्री। तो दोस्तों बिना पूछे बोलने वाला जो होता है ना मूर्ख होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण है पचास वीवीआई संस्कृत के वस्तुनिष्ठ ऑब्जर्व क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं, और ये सभी प्रश्न जो है ना गत वर्षों में कई बार से भी ज़्यादा बार पूछा गया है, इसलिए जो है ना ये पचास प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना होना तो प्लीज़ दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। और इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के बाद आप लोग को लास्ट में कमेंट करके बताना है कि पचास परसेंट में से पहले से आप लोग को कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था। तो वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है कि काम, क्रोध और लोभ किसके द्वार है। ऑप्शन ए में आपका स्वर्ग के, या फिर नरक के, या फिर विद्यालय के, या फिर गांव के। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं काम, क्रोध और लोभ ये जो है ना आ, किसके द्वार है, ये नरक के द्वार है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नरक के कितने द्वार होते हैं, तीन द्वार होते हैं, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि धर्म की रक्षा किससे होती है। ऑप्शन ए में आपका सत्य से, या फिर विद्या से, या फिर वृत्ति से, या फिर इनमें से किसी से नहीं। तो दोस्तों धर्म की रक्षा जो होती है ना सत्य से होती है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि नरक के कितने द्वार है। ऑप्शन ए में आपका तीन या फिर दो या फिर एक और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ चार। तो दोस्तों नरक के जो है ना तीन द्वार है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि विनय किसको मारता है। ऑप्शन ए में आपका यश को या फिर अपयश को या फिर क्षमा को या फिर शत्रु को। तो दोस्तों विनय जो है ना ये विनय किसको मारता है? तो दोस्तों ये विनय, ये प्रश्न, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो विनय जो है ना अपयश को मारता है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि सुख किससे कहा गया है। ऑप्शन ए में आपका हिंसा को या फिर क्रोध को या फिर अहिंसा को या फिर क्षमा को। तो दोस्तों सुख जो है ना अहिंसा को कहा गया है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि मंदाकिनी नदी का जल किसके पीने से गंदा हो गया है। ऑप्शन ए में आपका दिया खरगोश के या फिर गाय के या फिर मोर के या फिर हरिण के। तो दोस्तों मंदाकिनी नदी का जल जो है ना हरिण के पीने से गंदा हो गया है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि रामायण के रचनाकार कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ वाल्मीकि या फिर व्यास या फिर तुलसीदास और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ कालिदास। तो दोस्तों रामायण के जो रचनाकार है ना वाल्मीकि है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि कालिदास की कौन सी रचना है। ऑप्शन ए में आपका रामायण की या फिर रघुवंशम की या फिर गोविंद, यहाँ पे ऑप्शन सी में आपका गीत गोविंद की या फिर हर्ष चरित्र की। तो दोस्तों कालिदास की जो रचना है ना रघु, यहाँ पे जो है ना रघुवंशम है, ठीक है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि राम किसको मंदाकिनी नदी दिखा रहे हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया राधा या फिर माता या फिर सीता या फिर लक्ष्मण। तो दोस्तों राम जो है ना सीता को मंदाकिनी नदी दिखा रहे हैं, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्वेश्चन से बहुत इंपॉर्टेंट है कि वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ कहाँ पहुंचते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया विचित्रकूट या फिर सुवर्णकूट या फिर चित्रकूट और ऑप्शन डी में आपका दिया पर्णकूट। तो दोस्तों वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ जो है ना चित्रकूट पहुंचते हैं, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के संस्कृत के 50 एम वी वी आई वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख रहे हैं और ये सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों ये 50 प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना होना तो प्लीज दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और फटाफट से उस प्रश्न को सभी प्रश्न को याद कर लीजिएगा।
अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि राम किसे संबोधित करते हुए मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया सीता को, या फिर लक्ष्मण को, या फिर कवट को, केवट को, या फिर वाल्मीकि को। तो दोस्तों राम जो है ना सीता को संबोधित करते हुए मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि जटा और मृग चर्म कौन धारण किए हुए हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया मुनि, या फिर छात्र, या फिर कालिदास, और ऑप्शन डी में आपका दिया शिक्षक। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं जटा और मृग चर्म जो है ना मुनि धारण किए गए हैं, धारण किए हुए हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तैंतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि सीता रामचंद्र के कौन थी। ऑप्शन ए में आपको भगिनी, या फिर माता, या फिर पत्नी, या फिर भ्राता। तो दोस्तों सीता रामचंद्र के जो है ना पत्नी थी, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि पक्षी का पर्यायवाची क्या होता है। ऑप्शन ए में आपका रवि, या फिर द्विज, या फिर काक, या फिर मृग। तो दोस्तों पक्षी का जो पर्यायवाची शब्द है ना द्विज है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि इस संसार में आलसियों का रक्षक गति कौन है। ऑप्शन ए में आपका जननी, या फिर कारुणिक, या फिर पति, और ऑप्शन डी में आपका दिया धार्मिक। तो दोस्तों इस संसार में आलसियों का जो रक्षक गति है ना कारुणिकी है, ठीक है, कौन है, कारुणिक है, ठीक है, कारुणिक बहुत इंपॉर्टेंट है, कारुणिक याद रखिएगा। यहाँ पे संसार में आलसियों का रक्षक कौन है, कारुणिक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सबसे बड़ा शत्रु कौन है। ऑप्शन ए में आपका तो क्षमा, या फिर आलस्य, या फिर क्रोध, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ लोभ। तो दोस्तों सबसे बड़ा शत्रु जो है ना आलस्य है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सैंतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि वास्तविक आलसियों की संख्या कितनी थी। ऑप्शन ए में आपको दिया पांच या फिर छह या फिर चार, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है तीन। तो दोस्तों जो सही में जो वास्तव में आलसी थे ना, वास्तविक आलसियों की संख्या चार थी। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अड़तीस नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आलस कथा पाठ के रचयिता कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया विद्यापति, या फिर महात्मा विदुर, या फिर कृष्ण, और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आलस कथा पाठ के जो आ, आलस कथा पाठ के जो रचयिता है ना कौन है, तो दोस्तों विद्यापति है, इसे आप लोग को याद रखना है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? ऑप्शन ए में आपका गुण या फिर शत्रु या फिर मित्र या फिर धर्म। तो दोस्तों नीतिकार आलस्य को जो है ना शत्रु मानते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे चालीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि वीरेश्वर कैसा है, कैसा था, यानी कि वीरेश्वर कैसा था वही आप सबको बताना है, ईमानदार या फिर भ्रष्ट या फिर दानशील या फिर धनी। तो दोस्तों वीरेश्वर जो है ना दानशील थे, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, और दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी कोई लाइव क्लास हो तो आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि आलसियों का रक्षक कौन होता है। ऑप्शन ए में आपको बलवान या फिर दयावान या फिर पिता या फिर पुत्र। तो दोस्तों आलसियों की जो रक्षक होता है ना दयावान होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि चारों आलसियों को कैसे बाहर किया गया। ऑप्शन ए में आपको पैर पकड़कर या फिर हाथ पकड़कर या फिर कैश पकड़कर या फिर बाह पकड़कर। तो दोस्तों चारों आलसियों को जो है ना कैश पकड़कर बाहर किया गया, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आलस कथा के अंतर्गत मिथिला में कौन मंत्री थे। ऑप्शन ए में आपका दिया तपेश्वर या फिर भुमे, भुवनेश्वर या फिर वीरेश्वर या फिर महेश्वर। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं आलस कथा अंतर्गत मिथिला के जो मंत्री थे ना कौन थे, वीरेश्वर थे, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे चौवालीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि कौन कीचड़ में फंस गया। ऑप्शन ए में आपको बाघ या फिर सिंह या फिर सांप या फिर पथिक। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं कीचड़ में जो फंस गया था ना पथिक फंस गया था, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे पैंतालीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि बूढ़ा बाघ क्या देना चाहता था। ऑप्शन ए में आपका था चांदी का कंगन या फिर साइकिल या फिर सवर्ण कंगन या फिर रुपया। तो दोस्तों आप सब बता देते हैं बूढ़ा बाघ जो है ना सवर्ण कंगन देना चाहता था, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि पथिक कहाँ फंस गया। ऑप्शन ए में आपको सरोवर में या फिर नदी में या फिर कुआं में या फिर पथिक में। तो दोस्तों ये जो पथिक जो फंस गया था ना कहाँ फंस गया था, कीचड़ में फंस गया था, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो पथिक कहाँ फंस गया था, तो सरोवर में या फिर नदी में या फिर कुआं में या फिर पथिक में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग को जो है ना इसी वीडियो में कमेंट करके बताना है, ठीक है। ये थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है। तो पथिक जो है ना कहाँ फंस गया था, इसका राइट आंसर आप लोग इसी वीडियो में फटाफट से कमेंट करके हमें जरूर बताइए। अब देखिए यहाँ पे सैंतालीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा क्वेश्चन ये कह रहा है यहाँ पे कीचड़ होना चाहिए, पथिक कहाँ फंस गया था, कीचड़ होना चाहिए, ठीक है, कीचड़ में फंस गया था। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि पथिक किसके द्वारा पकड़ा और खाया गया। ऑप्शन ए में आपको बाघ के द्वारा या फिर सिंह के द्वारा या फिर मीन के द्वारा या फिर सर्प के द्वारा। तो दोस्तों पथिक जो है ना बाघ के द्वारा पकड़ा और खाया गया, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि कौन स्नान कर हाथ में कुश लेकर सरोवर के किनारे बोल रहा था। ऑप्शन ए में आपको भालू या फिर बाघ या फिर मृग या फिर कीचड़ में। तो दोस्तों यहाँ पे कीचड़ उसका ऑप्शन में हो गया, ठीक है, यहाँ पे गलती हो गया है। तो यहाँ पे आप लोग को याद रखना है जो बाघ है ना, बाघ स्नान कर हाथ में कैश लेकर सरोवर के किनारे बोल रहा था, ठीक है, बाघ, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उन पचास नंबर प्रश्न क्या करा है कि मैं वंशी हूं हूं किसने कहा। यहाँ पे कौन बताया है, कौन कहा है कि मैं वंशी हूं हूं। ऑप्शन ए में आपको पथिक या फिर राजा या फिर बाघ या फिर सर्प। तो दोस्तों बाघ ने कहा है कि मैं वंशी हूं हूं, ठीक है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसका भरण पोषण व्यर्थ है। ऑप्शन ए में आपका दे विद्या का या फिर बाघ का या फिर पथिक का या फिर हाथी का। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं यहाँ पे जो भरण पोषण किसका व्यर्थ, विद्या का भरण पोषण क्या है व्यर्थ। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग फाइनली जो है ना क्लास टेंथ के संस्कृत का पचास वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख चुके हैं और ये ऐसे M V I objective question है जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हूबहू देखने को मिल सकता है। और दोस्तों ये पचास परसेंट में से अगर आपको जो भी प्रश्न याद ना होना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और उसे आप लोग फटाफट से याद कर लीजिएगा। और आप लोग फटाफट से वीडियो में कमेंट करके बताइए कि पचास परसेंट में से पहले से आप लोग को कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था। इसका जवाब जो है ना आप लोग इसी वीडियो में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किए है ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब देखते हैं यहाँ पे आज का एच डब्ल्यू क्वेश्चन जो स्पेशली आपके लिए लिया गया है कि आलस आलसशाला में आग क्यों लगाई गई। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आलसियों को भगाने के लिए या फिर आलसियों की परीक्षा लेने के लिए या फिर आलस आलसशाला की संपत्ति को हड़पने के लिए या फिर इनमें से किसी में नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग को इसी वीडियो में फटाफट से कमेंट करके बताना है और साथ में भी कमेंट करके बताना है कि 50 परसेंट में से पहले से आप लोग को कितना परसेंट का आंसर सही और सटीक याद था। इसका भी जवाब जो है ना आप लोग इसी वीडियो में हमें फटाफट से कमेंट करके बताइए। अब देखते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। जितना भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप पर जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी जो है ना बोर्ड परीक्षा में अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।